नमस्कार दोस्तों, मैं अमित आप सभी लोगों का एक बार फिर से एक नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग एयरफोर्स की तरफ से निकाली गई जो भर्ती है अग्निपथ अग्निवीर स्कीम, उसके नोटिफिकेशन जो कि इसने जारी कर दिया, एयरफोर्स ने जारी कर दिया है, ठीक है। तो उसका नोटिफिकेशन को यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं, समझने वाले हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पे अगर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इस स्कीम के तहत क्या है, ठीक है, मतलब इस नोटिफिकेशन में क्या बताया गया है, कब फॉर्म भरा जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिए, एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो चौबीस छः दो हज़ार बाईस से, यानी कि इसी चौबीस से, कल कल जो चौबीस तारीख आने वाला है, आज तेईस है, ठीक है, तो कल से ये फॉर्म भरे जाने लगेंगे, ठीक है। लास्ट डेट है दोस्तों पाँच सात दो हज़ार बाईस, पाँच जुलाई 2022 इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। इससे चौबीस चौबीस छः दो हज़ार बाईस से ठीक एक महीने पर इसका एग्ज़ाम होना है चौबीस सात दो हज़ार बाईस को, ठीक है। एज लिमिट क्या बोला गया है, तो एज लिमिट साढ़े सत्रह साल से तेईस साल एज लिमिट है, यानी कि जिनका डेट ऑफ बर्थ उनतीस बारह उन्नीस सौ निन्यानवे से उनतीस छः दो हज़ार पाँच के बीच में है वो लोग इस फॉर्म को भर सकेंगे। उनका जो एज होगा वो साढ़े सत्रह से तेईस के बीच में होगा। तो जिनका डेट ऑफ बर्थ इस, इसके बीच में है वो लोग एलिजिबल है, ठीक है। और एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो application fees general, OBC, EWS और एससी एसटी सबका फीस जो है ढाई सौ रुपये रखा गया है, ठीक है। एग्ज़ाम डेट मैंने आपको पहले ही बता दिया, चौबीस सात दो हज़ार बाईस को इसका एग्ज़ाम डेट है, ठीक है। टोटल पोस्ट टोटल पोस्ट का अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, अनाउंसमेंट जल्द ही हो जाएगा, ठीक है। नोटिफिकेशन आ जाएगा, मैं वीडियो आपको बना के दे दूंगा, ठीक है। अगला मैंडेटरी मेडिकल स्टैंडर्ड की अगर हम बात करें तो हाइट जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए एक सौ बावन, मिनिमम एक सौ बावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। चेस्ट जो है पाँच सेंटीमीटर फुलाव होना चाहिए नेचुरल, जो जिस तरीके से हम थोड़ा फुलाते हैं सीना, तो फुलाने के बाद हमारा सीना जो है पाँच सेंटीमीटर पहले से अधिक हो जाना चाहिए, मतलब पाँच सेंटीमीटर का फुलाव होना ज़रूरी है, ठीक है। और P F T physical fitness test जो है उसमें आपको एक दशमलव छः किलोमीटर रनिंग होगी और समय मिलेगा साढ़े छः मिनट, ठीक है। दस पुशअप, दस सिटअप और दस स्क्वाट्स इसमें लगाने पड़ेंगे, ठीक है। अगर हम एलिजिबिलिटी की बात करें कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होगा, तो साइंस ग्रुप वालों के लिए ट्वेल्थ, ठीक है, ट्वेल्थ में मैथ, फिजिक्स और इंग्लिश होना कंपलसरी है और सब में 50% कम से कम होना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा 50% मार्क्स इन इंग्लिश कंपलसरी है, ठीक है। इसमें 50% नहीं है मैथ और फिजिक्स में, लेकिन टोटल जो है ट्वेल्थ 50% मिनिमम होना चाहिए, ठीक है, जिसमें कि इंग्लिश में 50% होना कंपलसरी है, ठीक है, 50% से ऊपर होना चाहिए। अदर देन साइंस, साइंस के अलावा जैसे आर्ट्स के वो होते हैं सब्जेक्ट होते हैं उनके, तो वो भी ट्वेल्थ होना चाहिए, इंग्लिश उसमें सब्जेक्ट होना चाहिए, इंग्लिश सब्जेक्ट होना चाहिए और वो भी 50% मार्क्स उसमें कम से कम हो, किसमें, इंग्लिश में, ठीक है। और टोटल जो है ट्वेल्थ की बात करें तो वो जो है वो भी 50% से नीचे नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब तीसरा जो क्वालिफिकेशन है, या तो ये, या तो ये, या तो ये, तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। या तो तीन साल का डिप्लोमा हो किसमें, इंजीनियरिंग में, ठीक है। और कौन-कौन सा स्ट्रीम होना चाहिए, तो मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, ऑटोमोबाइल है, इंस्ट्रूमेंटेशन टेक्नोलॉजी विथ 50% मार्क्स या फिर डिप्लोमा विथ 50% मार्क्स, ठीक है। तो यहाँ पर तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए इन इन ट्रेड में, ठीक है, या फिर ब्रांचेज में कह सकते हैं इसको, ठीक। और कम से कम 50% मार्क्स के साथ में होना चाहिए, ठीक है। या फिर दो साल का vocation course with non vocational subject physics and math with 50% marks, ठीक है। तो दो साल का वोकेशन, वोकेशन कोर्स भी अगर किसी ने कर रखा है, किसके कौन से सब्जेक्ट के साथ में, तो फिजिक्स और मैथ के सब्जेक्ट के साथ में, और मिनिमम 50% मार्क्स हैं, तो वो लोग भी इसमें फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। चलिए और चलिए अब हम आपको इससे पहले वाले वीडियो में सैलरी के बारे में बताया था। सैलरी देखिए प्रत्येक वर्ष, ठीक है, अच्छी खासी सैलरी है। चार साल का ये प्रोग्राम है और चार साल के प्रोग्राम में चारों साल सैलरी जो है बढ़ेगी, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझ में आ गई और मैं आपको इसके सिलेबस के बारे में अगले वीडियो में बताने वाला हूँ। सो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा और उस सिलेबस को अच्छे से समझ लीजिएगा कि क्या है सिलेबस, किस तरीके से एग्ज़ाम होगा, ठीक है, किस तरीके से आपको इस भर्ती को क्वालिफाई करना होगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।